नमस्ते एवरीवन, आज हम DAV class eight English practice book chapter two narration में चेंज ऑफ टेंसेज और चेंज ऑफ अदर वर्ड्स को पढ़ेंगे। पहले हम सोचे थे कि चेंज ऑफ टेंसेज पहले पढ़ाते हैं, फिर अलग से फिर चेंज ऑफ अदर वर्ड्स करेंगे, लेकिन फिर एक साथ ही सबका, क्योंकि टेबल बनाना था और दोनों का एक साथ ही यूज़ होता है सेंटेंस में और कुछ खास है नहीं, ज़्यादा परेशानी है नहीं इसको समझने में, इसलिए हम इसको कंबाइंड कर लिए हैं। तो इसमें हम पढ़ेंगे चेंज ऑफ टेंसेज और चेंज ऑफ अदर वर्ड्स दोनों के बारे में। तो कैसे होगा ये? अगर रिपोर्टिंग वर्ब, अगर रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में होगा तो चेंज ऑफ टेंसेज और चेंज ऑफ अदर वर्ड्स ये दोनों में चेंजेस आएंगे, ये दोनों होगा। मतलब if the reporting verb is in the past tense, the tense of the reported speech and other words also change. मतलब अगर पास्ट टेंस में रिपोर्टिंग वर्ब होगा तो change of tenses and change of other words will also take place. कैसे? तो चेंज ऑफ टेंसेज कैसे होगा पहले देखेंगे। चेंज ऑफ टेंसेज कैसे होगा, तो जो टेंस होगा वो अपने कोरिस्पॉन्डिंग पास्ट टेंस में चेंज हो जाएगा। अब ये कोरिस्पॉन्डिंग पास्ट टेंस होता क्या है, तो यहाँ पे हम इस टेबल के द्वारा समझेंगे। जैसे अगर सिंपल प्रेजेंट टेंस है तो सिंपल प्रेजेंट टेंस अपने कोरिस्पॉन्डिंग पास्ट में चेंज होगा। तो सिंपल प्रेजेंट का कोरिस्पॉन्डिंग पास्ट, कोरिस्पॉन्डिंग पास्ट क्या हो जाएगा? Simple past. प्रेजेंट कंटिन्यूअस का कोरिस्पॉन्डिंग पास्ट क्या हो जाएगा? Past continuous. उसी तरह से present perfect, past perfect, present perfect continuous, past perfect continuous, इस तरह से चेंज हो जाएगा। मतलब प्रेजेंट टेंस जो है वो अपने कोरिस्पॉन्डिंग पास्ट टेंस में चेंज हो जाएंगे। तो सिंपल प्रेजेंट सिंपल पास्ट में चेंज हो जाएगा, प्रेजेंट कंटिन्यूअस पास्ट कंटिन्यूअस में, प्रेजेंट परफेक्ट पास्ट परफेक्ट में, और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस जो है वो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में चेंज हो जाएगा। अब है नीचे सिंपल पास्ट, तो सिंपल पास्ट का कोरिस्पॉन्डिंग पास्ट होता है पास्ट परफेक्ट। तो सिंपल पास्ट क्या करेगा? पास्ट परफेक्ट में चेंज हो जाएगा। और पास्ट कंटिन्यूअस का कोरिस्पॉन्डिंग पास्ट होता है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस, तो past continuous past perfect continuous में चेंज हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से यहाँ हम चार्ट बना दिए हैं, देख लेना है। अब ये जो बचा पास्ट परफेक्ट और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस, इस दोनों का कोई कोरिस्पॉन्डिंग पास्ट नहीं होता, इसलिए ये दोनों चेंज ही नहीं होते। Past perfect no change, past perfect continuous no change, ये दोनों सेम टू सेम रह जाते हैं। आगे एग्जाम्पल्स हम लिए हैं, जब समझाने लगेंगे चेंज ऑफ टेंस को तो उसमें इसको लिए हैं और क्लियर हो जाएगा सब कुछ।
तो इस तरीके से क्या होता है कि छः टेंस, ठीक है, simple present, present continuous, present perfect, present perfect continuous, simple past और पास्ट कंटिन्यूअस, ये छः जो टेंस हैं वो narration में चेंज होते हैं, ठीक है, अपने अपने कोरिस्पॉन्डिंग पास्ट में। उसका पूरा यहाँ पे चार्ट दे दिए हैं, इसको अच्छे से लर्न कर लेना है, समझ लेना है। इसको और हम सिंप्लीफाई करने की कोशिश किए हैं नीचे। बहुत बच्चे टेंस अभी बहुत बच्चों की उतनी अच्छी नहीं होती है, ठीक है, वो नहीं पहचान पाते हैं, तो वो धीरे धीरे अपना वो ज़रूर सीख लें। बगैर टेंस सीखे तो फिर ट्रांसफॉर्मेशन में बहुत दिक्कत आती है, चाहे वो वॉइस हो चाहे वो narration हो, ठीक है। इसलिए टेंस का जानकारी होना तो बहुत ज़रूरी है। फिर भी अगर थोड़ी बहुत टेंस कमज़ोर है, ठीक है, तो यहाँ पे इससे इसी को चेंज ऑफ टेंस को जो हम ऊपर यहाँ पे अभी बताए हैं उसी को हम नीचे थोड़ा सा इजी कर दिए हैं, सिंपल और इजी एक टेबल बना दिए हैं। अगर ये भी याद हो जाए तो चेंज ऑफ टेंस आसानी से किया जा सकता है। जैसे पहला है, यहाँ हम लिए इज़ एम आर, ठीक, अगर इज़ एम आर होगा, एक शर्त है लेकिन कि रिपोर्टिंग वर्ब, वो रिपोर्टिंग वर्ब जो है वो पास्ट में होना ही चाहिए, तभी चेंज ऑफ टेंस और change of other words change होगा। ये है कैसे होगा तब, is am are was were में बदल जाएगा, हैज have had में बदल जाएगा, do does did में बदल जाएगा, ठीक है, वाज वर हैड बीन में बदल जाएगा, did plus base, ये बेस जो है इसको जो है बेयर इन्फिनिटिव फॉर्म भी कहते हैं। ये वी वन के जैसा देखने में होता है लेकिन वी वन होता नहीं है। लोग जनरली इसको वी वन मानते हैं लेकिन ये होता है बेयर इन्फिनिटिव फॉर्म। इसको हम सहूलियत के लिए बेस लिखे हैं, बेस फॉर्म लिखे हैं। तो did plus base रहेगा तो हैड प्लस we three कर देंगे, वी वन या वी फाइव रहेगा तो उसको we to कर देंगे, अगर we to रहा तो हैड प्लस we three कर देंगे, ठीक है। और हैड प्लस we three और had been plus V four रहेगा तो इसको नो चेंज करेंगे। अगर सिर्फ हैड रहा तो हम उसको डबल कर देंगे, हैड हैड कर देंगे। शैल या विल रहा तो उसको हम वुड करेंगे, ठीक है। आजकल जो है वो शुड वुड दोनों नहीं होता, आजकल जो है वो वुड ही होता है। आप उसको शैल को फर्स्ट पर्सन के साथ तो वहाँ पे अगर मौका मिले तो शुड बना सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है, वुड से काम चल जाता है। आजकल फ्रिक्वेंटली वुड ही यूज़ किया जा रहा है तो वुड ही यूज़ करो।
Can, मे को कुड और माइट, कैन को कुड और मे को माइट, और मस्ट जो है वो मस्ट ही रहता है या हैड टू, वो depending upon the context, context के हिसाब से मस्ट या हैड टू के रूप में हम उसको चुन लेते हैं। जब सर्टेनिटी की बात आती है तो मस्ट हो जाता है, लेकिन जब नेसेसिटी की बात आती है तब हैड टू कर देते हैं। तो वो एग्जाम्पल में आगे हम समझेंगे। तो इस टेबल को जिसका टेंस ठीक नहीं है तो वो इस टेबल को भी कम से कम स्टडी कर ले तो वो अच्छी तरह से बना सकता है, समझ सकता है। बात वही है, ठीक है। यहाँ भी हम उसी टेंस के सारे स्ट्रक्चर्स को रखने का प्रयास किए हैं, बस। अब ये हो गया। अब जो है चेंज ऑफ अदर वर्ड्स का टेबल हम यहाँ पे तैयार किए हैं। चेंज ऑफ अदर वर्ड्स में क्या-क्या लिए हैं? चेंज ऑफ अदर वर्ड्स भी तभी होगा जब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में होगा। तो यहाँ पे लिए this, these, जगह का अभाव था इसलिए हम दो दो लिए हैं कहीं कहीं। दिस का हो गया दैट और दीज का हो गया दोज. फिर हेयर का ले लिए देयर और हेंस का हो गया देंस। नाउ का then और दस का सो। उसी तरह से एगो बिफोर बन जाता है। टुडे that day में चेंज हो जाता है। Tomorrow the next day the following day में चेंज होता हो जाता है। Yesterday the previous day the day before में चेंज होता है। और द डे आफ्टर टुमारो का इन टू डेज टाइम, यहाँ पे देखना है in two days time, days लिखेंगे उसके बाद एपोस्ट्रोफी कॉमा लगाएंगे, इसके पहले नहीं बल्कि इसके बाद। द डे बिफोर यस्टरडे का बनाएंगे two days before, next week, month, year E T C का the following week, the following month, the following year E T C. उसी तरह से last week, month E T C, the previous week, month E T C. ठीक है, तो इस तरीके से हम इसको देख लेंगे, इसको समझ लेंगे, सीख लेंगे। ये जब तक याद नहीं होगा तब तक अच्छे से बनेगा नहीं। अब हम क्या करेंगे, अब जब हमको वो चार्ट अच्छे तरह से याद हो जाएगा, उसको अच्छी तरह से समझ लेंगे, तो फिर उसको यहाँ पे अप्लाई करेंगे। जब हम यहाँ पे हम कुछ सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स लाए हुए हैं सबको समझने के लिए, चेंज ऑफ टेंस और चेंज ऑफ अदर वर्ड्स को अच्छी तरह से समझने के लिए। चेंज ऑफ अदर वर्ड्स तो बहुत आसान है, उसको तो सिर्फ याद करना है और बस पुट कर देना है। चेंज ऑफ टेंस में थोड़ा सा मेहनत है, तो उसको उस पूरे चार्ट को अच्छी तरह से, अ, सीख लेना है और फिर यहाँ पे बनाना है। जैसे हम यहाँ पे अब सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स है दस हम सेलेक्ट किए हैं ये, और हम क्या किए हैं इसमें इसमें हम सेम सब्जेक्ट और सेम ऑब्जेक्ट रखे हैं ताकि उधर और उधर भी रिपोर्टेड स्पीच जो है वो भी चेंज नहीं है, उसमें भी सेम टू सेम सब्जेक्ट है और ऑब्जेक्ट है, मतलब ताकि कोई परेशानी ना हो समझने में, चेंज ऑफ पर्सन पे ज़्यादा दिमाग ना लगाना पड़े। तो यहाँ पे है solved examples related to change of persons, change of tenses and change of other words. ये तीनों चेंज से रिलेटेड यहाँ पे है, लेकिन फोकस रहेगा चेंज ऑफ टेंसेज और चेंज ऑफ अदर वर्ड्स पे। पहला हम लिए हैं he said to me I teach you and your sister, मतलब he said to me I teach you and your sister. तो इसका बनाए हैं ही टोल्ड मी। अब यहाँ सेड टू है, पहले सेज टू होता था तो टेल्स लगाते थे, से टू होता था तो टेल लगाते थे, यहाँ सेड टू है, पास्ट में है रिपोर्टिंग वर्ब, तो यहाँ पे टेल का भी पास्ट कर देंगे, टोल्ड हो जाएगा। He told me that, person change of person तो पता है सबको, फिर भी एक सेंटेंस में हम यहाँ पे राउंड कर दिए हैं समझने के लिए। आई है, आई फर्स्ट पर्सन है, सब्जेक्ट ही के हिसाब से चेंज होगा, ही हो जाएगा। फिर है टीच, तो यहाँ पे टीच सिंपल प्रेजेंट टेंस में है, ये we one form है, we one या बी फाइव फॉर्म होगा तो वो we to में हो जाएगा। तो यहाँ सिंपल प्रेजेंट है तो सिंपल पास्ट में यहाँ चेंज हो गया है, इसलिए टीच का टॉट हो गया है। यू, यू क्या है, सेकंड पर्सन है तो मी के हिसाब से चेंज होगा, यहाँ पे मी हो गया। And your sister, your second person है, मी के हिसाब से ये माई बन जाएगा, ठीक है। तो हम इसमें अब क्या करेंगे, बस इसी में सिर्फ ये हम बताएं कि सेड टू टोल्ड हुआ, सभी में टोल्ड होता चला जाएगा। आई जब तक ये सेम सेंटेंस रहेगा, रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट सेम रहेगा, तब तक यहाँ भी जिस तरह से चेंज हुआ ही मी माई इस तरह से चेंज होता चला जाएगा सब में। और फोकस हम लोगों का रहेगा सिर्फ टेंस पे। और आगे कुछ लास्ट में दो एग्जाम्पल्स में चेंज ऑफ अदर वर्ड्स पे भी। दूसरा सेंटेंस है he said to me I am teaching you and your sister. He told me that, यहाँ तक आसानी से आ जाना है। ही एम है, यहाँ पे जो है पहला sentence I am teaching you and your sister, तो ये पहला सेंटेंस या दूसरे नंबर में जो ये सेंटेंस है I am teaching you and your sister, ये है प्रेजेंट कंटिन्यूअस में, तो ये किसमें चेंज हो जाएगा, पास्ट कंटिन्यूअस में, इसलिए हम नीचे पास्ट कंटिन्यूअस में चेंज किए हैं। और यहाँ जो इजी और सिंपल जो एक टेबल बना के दिए थे उसमें सिर्फ ये भी देखना है, यहाँ ऊपर एम है तो एम is are का हो जाता है वाज वर, अपने हिसाब से यहाँ लग गया तो हो जाएगा he was teaching me and my sister. तीसरा हो गया he said to me I have taught you and your sister.
तीसरे सेंटेंस में हम लिए हैं प्रेजेंट परफेक्ट को, I have taught you and your sister. तो इसको हमको पास्ट परफेक्ट में चेंज करना होगा क्योंकि प्रेजेंट परफेक्ट का कोरिस्पॉन्डिंग पास्ट क्या है, पास्ट परफेक्ट है। तो बना देंगे he told me that he had taught me and my sister. और ऐसे सिंपल वे में भी देखेंगे कि ऊपर हैव है तो हैव या हैज का क्या हैड हो जाता है, बस हो गया चेंज, बाकी सेम टू सेम रहता है। चौथे नंबर में है he said to me I have been teaching you and your sister. अब यहाँ चौथे नंबर का सेंटेंस जो है हम वो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में लिए हैं, तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस क्या हो जाएगा, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में चेंज हो जाएगा, तो उसको चेंज कर दिए हैं। He told me that he had been teaching me and my sister. अब सिंपल वे में भी जान लेते हैं, ऊपर हैव है तो नीचे हैव का सिर्फ हैड कर दिए, बस हो गया। पांचवा सेंटेंस है he said to me I taught you and your sister. ये पांचवा सेंटेंस जो है उसको हम सिंपल पास्ट में लिए हैं, तो सिंपल पास्ट अपने कोरिस्पॉन्डिंग पास्ट में यानी कि पास्ट परफेक्ट में चेंज हो जाएगा, तो हम उसको चेंज कर चुके हैं। He told me that he had taught me and my sister. और सिंपल वे में भी देखेंगे कि we to जब रहता है तो हैड प्लस we three लगाते हैं, तो ये टॉट we to है इसलिए नीचे हैड प्लस we three लगा दिए, हो गया। अब सिक्स नंबर में आते हैं, he said to me I was teaching you and your sister. ये छठे नंबर का सेंटेंस जो है वो हम लिए हैं पास्ट कंटिन्यूअस में, तो पास्ट कंटिन्यूअस का कोरिस्पॉन्डिंग पास्ट हो जाता है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस, तो यहाँ पे हम उस तरह से चेंज किए हैं। He told me that he had been teaching me and my sister. और यहाँ बताए भी थे ऊपर सिंपल, अ, टेबल में, सिंपल एंड इजी टेबल में कि वाज या वर रहेगा तो उसका हैड बीन हो जाता है, बाकी सेम टू सेम है, बहुत आसान है। He said to me, seven number में है, he said to me I had taught you and your sister. Seven number में हम सेंटेंस लिए हैं पास्ट परफेक्ट, और पास्ट परफेक्ट में हम देखे थे कि नो चेंज होता है, तो नीचे चेंज नहीं हुआ। He told me that he had taught me and my sister, देख लो हैड टॉट ऊपर भी नीचे भी हैड टॉट। आठवें नंबर में है, हाँ आठवें नंबर में है he said to me I had been teaching you and your sister. तो ये हम आठवें नंबर का सेंटेंस लिए हैं पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का, और past perfect continuous tense change नहीं होता, सेम रह जाता है, इसलिए यहाँ भी सेम रह गया है। तो बनाए हैं he told me that he had been teaching me and my sister. यहाँ पे ऊपर भी हैड बीन टीचिंग है, नीचे भी हैड बीन टीचिंग ही रह गया, सेम रह गया। अब नाइन नंबर में है तो इसमें हम शामिल कर लिए हैं, अ, चेंज ऑफ वर्ड्स को भी। तो लिखे नाइन नंबर में he said to me I will go to Delhi tomorrow. ठीक है, अब विल या शैल दोनों को क्या कर देते हैं, वुड कर देते हैं, इसलिए यहाँ पे हम वुड कर दिए हैं। तो बनाए हैं he told me that he will का बना दिए वुड, ही वुड, बाकी सब सेम है, वुड गो टू दिल्ली और टुमारो का द फॉलोइंग डे वहाँ लिखा हुआ है, देख लेना है, बहुत आसान है। फिर टेन नंबर में लिए हैं he said to me I lost my mobile phone yesterday. तो ये I lost my mobile phone, lost ये सिंपल पास्ट का सेंटेंस है, तो ये पास्ट परफेक्ट में चेंज हो गया है। नीचे बनाए हैं he told me that he had lost his mobile phone the previous day. अब यहाँ पे क्या है, बना लिए हैं लॉस्ट। अब आसान तरीके वाला में देखेंगे तो आसान तरीके वाला में हम लिखे थे we to जब रहेगा तो हैड प्लस वी थ्री करेंगे, तो लॉस्ट यहाँ we to है इसलिए यहाँ पे हैड प्लस वी थ्री कर दिए हैं। वर्ब फॉर्म्स याद करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए किसी भी grammar या ट्रांसलेशन की बुक में अगर वर्ब फॉर्म्स है तो सौ डेढ़ सौ अच्छे से याद कर लो, बहुत काम आने वाला है, इससे बच नहीं सकते हो। और जो बहुत ज़रूरी हो सब दिन पीछा करेगा तो उससे जो है सो उसको अपना ही लेना चाहिए, उसको अच्छी तरह से याद कर ही लो। ठीक है, तो अब बन गया, क्या बना, I lost my mobile phone yesterday, तो हम बना लिए ही हैड लॉस्ट, माई का हो गया हिज मोबाइल फ़ोन और येस्टरडे का हो गया द प्रीवियस डे. तो इस तरह से हो गया है, ये पूरा क्लियर हो गया। अच्छे से टेबल को याद कर लोगे, समझ लोगे, बहुत आसान है। हम इसके साथ कुछ और अटैच कर देते हैं सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स को, उसको देख लेना, ऑब्जर्व कर लेना, ताकि चेंज ऑफ टेंस और चेंज ऑफ अदर वर्ड्स में कोई प्रॉब्लम ना रहे। और चेंज ऑफ पर्सन्स का तो प्रैक्टिस कर ही चुके हो, तो तीनों चेंजेस पे मास्टरी हासिल होना चाहिए, तभी आगे एक्सरसाइज बनेगा आसानी से। ठीक है, तो यहाँ पे हम अटैच कर रहे हैं, इसको भी देखो। हम यहाँ पे अब सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स अटैच कर रहे हैं चेंज ऑफ टेंस और चेंज ऑफ अदर वर्ड्स से रिलेटेड। ठीक है, इसको देखना है, समझना है, ऑब्जर्व करना है, ठीक है, ताकि समझ में अच्छी तरह से आ जाए। तो यहाँ पे इस पेज में होगा, तुम जैसे पिछले वीडियो में किया होगा उसी तरह से यहाँ भी अपना रोक रोक के देख लेना। हम बस तुमको स्क्रीन पे पूरा ला दे रहे हैं, जितना भी हम कलेक्ट करके तुमको दे रहे हैं। इसमें जो है सो आ, आ गया वन से फाइव तक, और फिर यहाँ हम सिक्स से इलेवन तक इस पे आ गया है। अब आगे बढ़ते हैं, इसको देख लेना है। इलेवन के बाद यहाँ पे हम ट्वेल्व से फोर्टीन तक आ गया। ये जो था वो चेंज ऑफ टेंस से रिलेटेड, अब चेंज ऑफ अदर वर्ड्स भी इसमें आ जाएगा अगले एग्जाम्पल में जो हम ला रहे हैं, सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स है, इसको भी अच्छे से देखना है, ठीक है। ये आ गया, ठीक है। इसमें जो है सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स है, इसमें चेंज ऑफ अदर वर्ड्स भी है, चेंज ऑफ टेंस भी है, चेंज ऑफ पर्सन भी है, सारा चीज़ है। तो यहाँ देखना है, इसमें वन से लेकर के सिक्स तक आ गया है क्लियरली, और इसमें मात्र एट ही है, हम जुटा पाए हैं, एट ही है इसमें। तो हम यहाँ सिर्फ एट तक ही तुम लोग को प्रोवाइड कर रहे हैं, तो काफ़ी हो गया। इसको अच्छे से देख लेंगे, समझ लेंगे तो सब कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। विश करते हैं कि तुम लोगों को अच्छी तरह से change of person, change of tense और चेंज ऑफ अदर वर्ड्स समझ में आ गया है। अब ये सब अच्छी तरह से दिमाग में बैठ जाना चाहिए, क्योंकि अब आगे और भी बहुत कुछ है सीखने को, ठीक है। तो इतना अच्छी तरह से सारे टेबल याद कर लेना है, सारा चार्ट याद कर लेना है, समझ लेना है, सारे सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स को एक बार और अच्छे से देख लेना है, चेंजेस को ऑब्जर्व कर लेना है, फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलो।